ये कहानी है एक ऐसे परिवार के बारे में जिसमें किसी की मौत भी हो सकती थी मगर उनका उधार करने वाला कोई और नहीं बलकी खुद महादेव थे ये कहानी सुनकर आप भी हैरान होंगे और आपकी आँखों से आसु अवश्या आजाएंगे इस कहानी को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों कौन है जो भोले भंडारी का आशिरवाद ना पाना चाहता हो अगर आप भी भोलेनात की क्रिपा चाहते हैं तो सच्चे मन से कमेंस में जरूर लिखे हर हर महादेव जै भोलेनात दोस्तों भोले भंडारी के लिए एक प्रमोशन मिली थी उनकी जंदगी खुशाल चल रही थी उनका परिवार सुखी था उनकी सेहत भी सही थी सब कुछ अच्छा चल रहा था पर जंदगी कब कैसा मोड़ ले ये किसी को भी नहीं पता देवाली की चुटियां अपने परिवार के साथ मना के कपिल अपने और वो सभी गर्म चाय के लिए बेताब थे। कुछ देर के बाद स्पेशल ड्यूटी से वौकी टोकी पर संदेश आया कि बॉर्डर पर कुछ हलचल देखी है। गोलियों की बुचार शुरू हो गई, कोई कहीं से मार रहा था तो कोई कहीं से। आतंगवादी कपिल के टीम के लिए खतरनाक साबित हो रहे थे। पर थोड़ी ही दिर बाद कपिल के लिए बैक अप टीम आ गई। उनके आते ही कपिल और उनकी टीम का साहस और बढ़ गया और वो तेजी से जवाबी फाइरिंग करने लगे, छे आतंगवादियों की जान चली गई और दो बेहोश हो गए। भले ही जीत भारत की थी पर दुख के बिना नहीं। कपिल को घुटने पर गोली लगी थी, दर्द जितना वो महसूस कर रहा था उससे जादा, उसे गम इ अभी कुछ नहीं हो सकता था, उसे आराम की सक्त जरूरत थी, कुछ दिन बेट गए और कपिल अपना समय अस्पताल में बिता रहा था, उसने अपनी मां से फोन पर बात करने की सोची, उसकी मां ने फोन उठाया और कपिल की हालत के बारे में जानकर रो पड़ी, उनके रो अभी देखकर जादा ही दुखी हो गया और सोचने लगा कि मेरी मां घर में एकदम अकेली है, अपनी मां को आश्वासन देते हुए कपिल बोले रोम अत्मा सब ठीक हो जाएगा, और कपिल ने फोन काड़ दिया, अगले दिन जब उनका दोस्त उन से मिलने आया तो उसने देखा कि कपिल बहुत ही जादा परिशान और दुखी है, जब उसे सारी बात का पता लगा तब उसका भी जी दुखी हो गया, उसने अपने गले से उतार कर कपिल को अपने रुद्राक्ष की माला दे दी और कपिल से कहा कि जब जब मैं दुखी हुआ हूँ मैंने इस माला भर उसमाला का जब शुरू कर दिया और महादेव से अपने परिशानियों के लिए उपाय की आराधना की कुछ दिन ऐसा ही चलता रहा सुभा शाम कपिल उसमाला को अपने से दूर नहीं करता था और भगवान शिव का नाम लेता जाता कुछ दिन बाद जब डॉक्टर ने उसकी पट्टी खोल कर देखी तो उन्होंने बड़े दुख के साथ बताया कि उसकी सेहा तभी ठीक होने में कम से कम दो से तीन महीने और लगेंगे उस रात कपिल बहुत रोया महादेव का नाम लेकर चीक चीक कर पुकारता रहा रोते रोते महादेव का नाम लेते हुए कपिल की आख लग गए उसे सपने में उसकी मा दिखी वो एकदम से खुश हो गया और पास जाकर जब देखा तो उसकी माँ अकेले बिस्तर पर लेटी हुई थी उनका पूरा चहरा पीला पड़ा हुआ था उनकी आखे एकदम लाल थी और नाखुन का रंग काला पड़ा हुआ था वो अपनी माँ को ऐसे देखकर अपने सपने में चिला पड़ा और अपना सर जुकाते हुए बोला हे महादेव मैं क्या करू मैं अपनी मा के पास कैसे जाऊं हे महादेव मुझे कोई रहा दिखाओ एकदम से कपल को अपने सामले से एक आवाज सुनाई पड़ी सब ठीक होगा तू ही सब ठीक करेगा बदले में सिर्फ कुम्भ के मेले में गंगा में डुबकी लगा कर अपने मन और तन को पवित्र करना है वहाँ तुझे अपनी खुद की माला अपने आप मिल जाएगी और मैं हमेशा तेरे साथ रहूँगा कपल आवाज सुनकर हैरान हो गया और जैसे ही सर उठाया तो वो अपने सपने से बाहर आ गया और देखा के वो पसीने से तर्बतर था उसके हाथ में वही माला थी और चादर बिस्तर से नीचे गिरी हुई थी कपल की नजर अपने घुटने पर गई और वो देखकर हैरान हो गया उसकी पटियां खुली होई थी एक छोटे से कटके सिवा उसके घुटना एक्कम से सही था उसने अपने बिस्तर से नीचे पाउ रखा और चलने की कोशिश की और वो चल पा रहा था बिना किसी दर्द के उसकी खुशी का कोई ठीकाना नहीं था पर कहीं कुछ हो न जाए इस डर के मारे कपिल वापिस अपने बिस्तर पर लेट गया और उसने सुबा होने का इंतजार किया सुबा होते ही जब डॉक्टर्स कपिल के पास आए तो वो कपिल को चलता फिरता देखकर हैरान रह गए उन्होंने चू कर देखा ठंडा गरम लगा करके देखा पर कपिल का घुटना एकदम से सही सलामत था उसने अपने सीनियर अफसर से उसी दिन दोपहर में घर जाने की दरखास तकी उसके अफसर ने उसे घर जाने की इजाज़त दे दी कपिल ने अपने सभी बैक पैक किये और घर के लिए निकल पड़ा सफ़र लंबा था पर कपिल का साहस कम नहीं हुआ उसके हाथ में वो माला थी और वो महादेव का ध्यान करता रहा घर पहुचते साथ ही वो भाग कर अपनी मा के पास पहुचा और अपनी मा को प्रणाम किया पर उसकी मा की तब्यत इतनी खराब थी कि वो अपने बेटे के गले भी नहीं लग पा रही थी कपिल ने तुरंथ ही गाड़ी का इंतजाम किया और अपनी मा को हॉस्पिटल ले कर गया हॉस्पिटल में एमिर्जनसी वॉर्ड के डॉक्टर ने कपिल को बताया कि उसने अपनी मा को मोत की मुसे बाल-बाल बचाया है अगर एक दिन भी लेट हो जाता तो उसकी मा शायद नहीं बच पाती ये सुनकर कपिल रो पड़ा और पास के ही शिव मंदिर में जाकर उसने अपने घुटने महादेव के सामने टेक दी और महादेव से बोला हे शिव तु सच में मोत का भी अंत कर सकता है तेरी शरन में आकर मेरी मा बच गई कुछ दिनों बाद उसकी मा की तब्य ठीक हो गई वो अच्छे से खाने पिने लगी और उसके चहरे के रंग में भी काफी ला लिया गई थी कपल की खुशी का कोई ठीकाना नहीं था इस दुनिया में सिर्फ वो दोनों ही एक दूसरे के लिए थे अपनी मा की सेहत ठीक होते देख उसे बहुत चान्ती मिली पर अभी भी उसका काम बाकी था उसे कुम्भ जाना था जैसा की महादेव ने उसे कहा था अपनी मा की सेवा के लिए उसने अपनी मोसी को घर बुला लिया और हरी द्वार के लिए निकल पड़ा वो पहले स्नान के शुब दिन पर ही हरी द्वार पहुच गया और कुम्भ मेले की रंगीन दुनिया में मगन हो गया इतने श्रधालू देखकर उसकी आतमा भी बहुत खुश थी वो मनी करनी का घाट की तरफ गया और स्नान के लिए उसने गंगा में डुपकी मारी स्नान के बाद वो कुछ देर घाट पर ही बैठा रहा धूपकी किरने उसके शरीर पर चमक रही थी उसका घुटना एकदम से सही था और वो श्रधालू की भीड को देखता गया कुछ ही देर बाद उसके कंधे पर किसी ने हात रखा उसने जब पीछे मुड़ कर देखा तो कोई नागा साधू के सचीव उसके सामने खड़े थे उसने साधू को प्रणाम किया उस साधू ने उसके सामने कुछ सामान रख दिया और बोले ये तुम्हारे लिए है अपनी जिंदगी में भै पर विजय प्राप्त करना जब कपिल उस सामान को देखने के लिए जुका तो उसने देखा कि तीन सफेद फूलों की माला के बीच में एक रुद्राक्ष की माला रखी हुई थी कपिल चोग गया उसका मुग खुला का खुला रह गया उसे महादेव की कही हुई बात याद आ गई ये माला साक्षात महादेव की ही थी उसने जैसे ही साधू को बताना चाहा तो देखा के नागा साधू उसके सामने था ही नहीं उसने हर जगा देखने की कोशिश की मगर वो साधू कहीं नहीं मिला उन साधू का कपिल को पता नहीं चला भगवान की अप्रमपार लीला से कपिल का मन भक्ती और प्रशंसा से भर गया कपिल आज भी अपनी मा के साथ रहता है अपनी जिंदगी में खुश है और आज भी उसी माला से महादेव की आराधना करता है तो दोस्तों आपको एक वीडियो कैसा लगा हमें कमंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शियर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब रहें हर हर महादेव जै महाकाल